नमस्कार मित्रों, लॉकडाउन के इस नेगेटिव से एनवायरनमेंट के बीच एक बहुत इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट थी एक ऐसी पॉजिटिव फोर्स की जो हम सबकी क्रिएटिव एनर्जी को और हम सबके जो टैलेंट पूल है, जो स्किल सेट है, उसे बाहर निकाल के उसके ग्रोथ और डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट कर सके और इसी के साथ नेशनल रीडेवलपमेंट उसमें कंट्रीब्यूशन हो सके इसका। तो इस सभी के साथ जो ये काफी सारे हम Students थे 9 to 12 के अलग अलग सिटीज के और आसपास के रीजन के, we came together and form this idea of Studomatrix, जिसके थ्रू हम लोगों ने अभी काफी सारे ये जो 9E Competitions कराए हैं, जिसमें around 1500 plus participation all over India आया है, जिसमें काफी सारे Events में 200 एंड 300 इन सबसे इवन 400 500 के ऊपर भी पार्टिसिपेशन आया है। तो इस सबके बीच एक चीज जो प्रूव हो जाती है वो ये कि no matter how negative the environment is, हम सब की जो पॉजिटिव एनर्जीज हैं वो चैनलाइज होती रहेंगी। What we just need is a stimuli. और इस जो स्टिमुलाई जिसे हम कहते हैं, अगर उसके बारे में हम बात करें तो Studomatrix उसी की तरह काम करता है। हमारे पास पिछले कुछ दिनों में काफी सारे सजेशंस आए, काफी सारे क्वेश्चंस आए, काफी सारी क्वेरीज आई कि Studomatrix आखिर है क्या, क्या हम कंटिन्यूअसली Studomatrix के साथ काम कर सकते हैं, क्या हम कैसे Studomatrix को ज्वाइन कर सकते हैं, how can we organize the way that you are doing, how can we join the organizing team. और अगर आप ध्यान से देखें तो शुरुआत से इवन टुडे आज तक हमारे पास जितनी भी एप्लीकेशंस आई हैं, जिसने भी हमसे कहा है ज्वाइन करने के लिए, we have admitted all of them. And because the fact is कि हमारा जो बेसिक मोटिव और गोल है to promote skill development and the development of us all, the student community. तो इस सभी के साथ हमारा जो काम आगे बढ़ा, तो जब हम लोगों ने देखा तो काफी सारी क्वेरीज ये भी आई क्या ये लॉकडाउन के बाद भी परसिस्ट करेगा, क्या लॉकडाउन के बाद भी हम इस टाइप के Events कर सकते हैं, क्या अभी जो ग्रुप्स बन रहे हैं हमारे, अगर हम Photography की बात करें, सिंगिंग, डांसिंग, राइटिंग, poetry, ये जो सारे ग्रुप्स बन रहे हैं, क्या वो परसिस्ट कर सकते हैं, क्या ये ग्रुप्स आगे काम कर सकते हैं, क्या हम अपने Schools में इस टाइप की यूनिट्स खोल सकते हैं, हम अपने ग्रुप्स तैयार कर सकते हैं, कल्चरल ग्रुप्स, टास्क फोर्स। और ये जो सारा मॉड्यूल तैयार हुआ है हम लोगों का, जो लेआउट्स, जो सारा स्ट्रक्चर, जो सारी प्लानिंग जो इसमें लगी है, जो हम लोगों ने सीखा है, क्या वो हम और आगे इम्पार्ट कर सकते हैं, क्या वर्कशॉप्स हो सकती हैं हमारे अलग अलग स्किल सेट के लोगों के लिए, online workshops, physical workshops, events, competitions, क्या ये सारी चीजें आगे जा सकती हैं। और एक चीज अगर हम ध्यान से देखें तो that all is possible. And with this thing in mind, we came with this idea of local units, maybe within your own school, maybe within your own city, where you organize the people in such Studomatrix units or cultural units or such units which have talent pools, where we can use the modules that we have developed over here, we can contribute. हमारे हर एक शहर में अगर जो हमारे इस टाइप के अगर यूनिट्स हैं, तो अगर किसी एक शहर में, किसी एक स्कूल में कोई इनिशिएटिव अच्छा चल रहा है, क्या हम उसे ऊपर तक लेके आ सकते हैं, क्या किसी एक नॉर्मल स्टूडेंट का आइडिया आगे तक पूरे देश में इंप्लीमेंट हो सकता है। तो उसके लिए हमने काफी सारे मॉड्यूल्स और प्लानिंग करी और उसी के साथ हम आप सबके साथ एक Brochure शेयर करने जा रहे हैं जिसमें हम एक मॉड्यूल को जो है डिस्क्राइब कर रहे हैं, जिसके थ्रू आप अपनी यूनिट्स बना सकते हैं, आप अपना ग्रोथ कर सकते हैं। और अगर आप जुड़ना चाहते हैं हमसे, आप ऐसे ही Events, ऐसे ही वर्कशॉप्स, ऐसे ही कल्चरल चीजें करना चाहते हैं, आप नेशनल बिल्डिंग में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, तो उसी के साथ ही जो हमारा मॉड्यूल है जो बेसिकली स्कूल फ्रेंडली है, मतलब स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन की कोई परेशानी ना हो, साथ में आपके पेरेंट्स को कोई परेशानी ना हो, और इसी के साथ साथ हम सब का डेवलपमेंट जो है, ग्रोथ जो है, वो बिना रुके, बिना किसी प्रॉब्लम के सबको इक्वली पहुंचती रहे। तो उसी के साथ हम लोगों ने ये इनिशिएटिव चालू किया है और Brochure आप सभी के साथ है। जो जो ज्वाइन करना चाहता है, please fill this form, reach out to us, we would reach out to you, and let's collaborate and we all be together in this aspect and this force of nation development that is being inspired by our ideals like APJ Abdul Kalam and Swami Vivekananda. Thank you.